हाई आज हम बात करेंगे स्मार्ट वोल्ड का जो नया पर्जेक्ट आया स्टे 41 C2 अब द्वार करेंगे उसके बारे में और हम यहुआ प्रजेक्ट को कैसे समझना और कैसे के बारे में तो smart world और M3M साथ इसले लिखा हुआ है मैंने क्योंकि smart world जो है वो M3M की sister concern है बलाब दौनों के owner पंकज बंसर जी ही है ठीक है third point में हम discuss करते ही कि project के बारे में project के क्या features रहेंगे और last में हम बात करेंगे price और payment plan है ठीक है तो location के बात करते हैं तो डेली गुड़गाव बादर वहां से करीबन ये 500 मेटर की दूरी पर है IGA airport करीबन 4 मिनट की दूरी पर है ISEC Asia का जो largest convention center बन रहा है वहां से मात्र 3 मिनट की दूरी पर है Diplomatic Inclet जो embassy area बन रहा है जो embassy आ रही है वहां से केबल 4 मिनट की दूरी पर है और Delhi का जो largest transportation hub जो ISVT है जो दौरका के अंदर बन रहा है वह भी मात्र 7-8 मिनट की दूरी पर है उसके बाद जो golf course है जो बन रहा है वह भी दौरका में बन रहा है लास्ट बन ना पार्क यह क्या है बारत बन ना पार्क वह दौरका में बन रहा है ये भी जो आपका distance रहेगा approximately आपका 90 meter distance रहेगा इस particular project से right तो भारत बनना पार्क क्या है इंडिया का सबसे बड़ा थीन पार्क तो यह हमने लोकेशन समझ ली यह पॉइंसे समझें यह सारे सारे पॉइंस जो है यह आपके जो प्राइस को ओर पिडियोड ऑफ टाइम वो बनाने का मतलब बहुत प्रटेंचल रखेंगे क्योंकि चीजे बन रही सिर्फ इसमें अभी आईजय एरपोर्ट जो है यह यह वाला यह डेवलब बाकी स्वारी चीजें अभी बन रहेंगे जैसे चीजें बनेंगी वैसे वैसे प्राइस का इंग्रीज होगा और बिल्कुल दिल्ली के साथ यह प्रजेक्ट लगता है वहीं से आप 500 मिटर की दू प्रजेक्ट एक गॉल्फ कोस एक्स्टेंशन पे आ चुका है और एक द्वारका एक्सपेस से न्यू गुडगाओं में बलके सेक्टर 89 में ठीक है तो यह उनका थर्ड प्रजेक्ट है जो पहले दो प्रजेक्ट से वह डॉलर राइस तो से यह नहीं एक चार फ्लोर होते थ लिए कि हम पहां पर रह रहा है तो समझते हैं तो पहले समार्र एक्सपीन करें गे तो आप ने बतारें दो प्रजेक्ट्स है और M3M के बारे नहीं बता सकते के 25 यखर कर लांट बंक है उनके 39 प्रजेक्ट्स लाँच रहां थे 20 डिलिवर वा चुके ने सारी तो क्रजेस ह होते हैं अःज होते हैं तोब लेंब सेफर्सक्र लोते हैं डिया यह वाला नहीं चाहिए हूआ कि झायक है और यहाँ पर यहां पर शैकर है यह इनका प्रॉजेक्ट ठीक है This करते हैं तो प्रिज़ेक्ट के बारे में सबसे पएला क्या समझते है स्की मेन जो कृृक्रिटीकल लॉकेशन आटी में नहीं कोई खेलने की फैसलिटी नहीं सिरके वहाण में पेसलिप टोब walks रहें जो कटेजीए अचेहर्ण reign年的 का आफ», अचार है यह दिली के पास में लगता है इसलिए पोटेंचल क्या है क्योंकि इसमें सारी एमेनिटीज है वर्ट लाज एमेनिटीज है और एक अच्छा प्रजेक्ट बन रहा है तो इसका जो रेट है वह सारे बारा अधा है तो अब यह लगाने कि इसका ओवर पीरिट अफ टाइम द इसमें 16 तावर आएंगे स्वीच सिक्स्टी ऐसे आप याद का सकते हो 16 एक और 16 तावर जो 16 तावर आ रहे हैं अगर हम बात करते हैं अब तो आ रहे हैं पर टावर की है तो वह जी प्लस 39 एंगे थर्टीनाइन फ्लोस तक यह बिल्डिंग जाएगी और एक फ्लोर के ऊपर फिल में प्रेशकव यहां इंपर चाहर आपाट्मेंट रहेगी हैं अब जहां सिधे साथे में आप जानते क्रोन आया तो लोग से कम कर रहे थे तो इसमें दो चीजा एक फाइदा क्या वरिए एक पचास सीटर का को वर्किंग स्पेस दे रहे हैं मतलब उन लोग जो लोग घर से ऑपरेट करते हैं उनको एक अपनी से क्योड अलग से जगे चाहिए तो बजाए इसके ऑफिस का वह 30,000 रुपे रेंट दे रहे हैं वह को वर्किंग स्पेस में जाके अपना ऑफिस का काम भी क कर सकते हैं तो यह नया कॉंसेट है जो के भी तक कोई भी ऑपरेट नी कर रहा कुड़गाओं में बहुत बड़ी है कॉंसेट है इसकी वजह से आप यह लगा लो कोई भी कमर्शिल प्रॉप्टि लें जाओगे तो आपकी एक क्रोट दो क्रोटी आएगी या आप कोई बाह सुदा सा वो जैसे आप लेग वेग जाते उत्ता बड़ा तो नहीं बट बड़ा डिजाइन करके बड़ा सुदा सा लगेगा फिर फिर प्लभाव जो है वो गुड़गाओं का सबसे बड़ा मतलब गया सबसे बड़ा क्लबा हुदा रहा है जो कितना है एक लाग 20,000 स्वे स्पेर फीट ठीक है एक लाग वी सदा स्पेर फीट का क्लब हाउज आ रहा है इसमें शेफ-on-call की जैसे हब होटेल में जाते हैं तो आप कॉल करते हैं कि मुझे खाना चाहिए मुझे वह खाना चाहिए तो इसमें फैल्सकी अविलेबल है यह चार्जिबल रहेगा शेफ-on- जो Central Greens मैंने बताया चाहिए का Central Greece जो एक ग्रीन एक इरए जहां पर पार्क होगे और लगून सब्सक्राइब यहां पर बेसिकली क्या है कबानाज मतलब बैठने की बड़ी सुन्दर सुन्दर जगस मैं बनाय जाता है ना फिर प्रोजेक का आर्किट्ट्र जैसे मैंने बता UHA इनके architecture उन्होंने किया है बहुत बढ़िया चीज है और इनका ऐसी landscaping जो है elements Singapore की company है elements elements Singapore की company और London की UHA यह दोनों company इस project को कर रहे हैं इसमें extra specifications क्या मिल रही है इसमें मिल रहा है VRB VRB मतलब क्या होता है यह AC होता है basically मतलब एक ही डट लगता है पूरे हर में AC कर रहता है कोई भी कमरे में आप adjust कर सकते हो यह थंडी भी करता है गरम भी करता है आप टेंपरेचर का रूम का अलग से adjust कर सकते हो जिस रूम की जरूती है उसको आप off कर सकते हो ठीक है VRB AC इसकी modeler kitchen रहेगा kitchen जो का पूरा model रहेगा important रहेंगा बात करते हैं next point पर इसका price और इसका payment plan क्या तो price जैसे मैंने बताया साड़े बारह आजार रुपे है और payment plan इसका क्या 30 30 और 40 30 30 40 का मतलब बतलब 30 percent अभी देना 30 percent superstructure पर 40 possession पर इसको further break up लेते 30 percent कैसे booking कोई करेगा 10 percent और तीस दिन में 20 percent पूरा करना हो तो दस प्रस बीस हो गया 30 percent right दस प्रस बीस हो गया 30 percent यह वाला part ठीक है यह पहरी payment हो गए दूसरी payment है आपकी 30 percent on completion of super structure super structure super structure मतलब पूरी building का तब धांचा तेर हो जाएगे तब इसका payment आजाए 30 percent और जो पेमेंट 40 percent है यह वाला पीमेंट यह भी दो पार्ट में divided है आपको application of OC पे 30 percent देना है OC क्या होता है occupation certificate यानि जब एक project तयारा जाता है तो developer क्या करता है वो authorities के पास जाता है कि मेरा project तयार हो गया आप मिरको approval उसका दे दिए तो occupancy certificate occupancy certificate the government उस developer को दे ठीक है आपका सब कुछ तैयार हो चुका है तो जब वो उसकी apply करेंगे तब आपको 30 percent पैसा देना होगा और जब आपको 40 मिले की possession हो रहा होगा तो 10 percent देना होगा अब हम लास पार्ट पर बात करते हैं किसमें sizes के हैं तो इसमें basically 4 तरह के size रहेंगे 2.5 bhk 2.5 bhk का मतलब 2 room होंगे 2 toilet होंगे balconies होंगी 0.5 मतलब एक छोटा सा study साथ में आएगा ठीक है तो इसमें size क्या रहेंगे तो 2.5 bhk 1370 3.5 without servant 1850 square feet में सारे 1370, 1850, 2050, 2600 यह 3 bedroom without servant और 4 वाला होगे 2600 प्राइस जैसे मैंने पहले बता है आपको साड़े बारा अजार रुपए इसमें EDC IDC included है कार पाक और क्लब एक्स्ट्रा है तो अभी कुछ क्योंके फ्री अभी लॉंच में है तो कुछ अभी office company निकालेगी कुछ आपको और भी मिल जाए तोटल कॉस्ट हमने मान के चलते हैं अगर हम इस प्राइस को लेके चलते हैं तो परीबन एक क्रोड़ ब्यासी लग का आता है एक क्रोड़ ब्यासी लाग ठीक है तो यह प्रजेक्ट हमने पूरा समझ लिया इस प्रजेक्ट को जब समझने के बाद हमें इसी फॉर्माट में इसको समझना है और इसे एक्स्प्रेंट करना ठीक है all the best thank you